मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग और डीजी शिपिंग के साथ कई महीनों से बात चल रही थी और येस्टरडे कल ही डीजी शिपिंग ने अपना एक डीजीएस ऑर्डर जिसको कहते हैं 16 ऑफ 2022 उसको इशू किया है। वो केवल अग्निवीर के लिए है कि चार साल की ट्रेनिंग के बाद जब ये अग्निवीर बाहर निकलेंगे तो वो किस किस ट्रेड में सीधे मर्चेंट नेवी में जा सकते हैं डायरेक्ट। उन्हें कई सारे प्रावधान दे रखे हैं। ये ऑलरेडी मीडिया में है, ये Social Media में घूम रहा है ये डीजीएस ऑर्डर ऑलरेडी। तो I am sure जो हमारे फ्यूचर अग्निवीर्स हैं नेवी के, उसको भी उसको भी शायद पढ़ रहे होंगे अपनी तैयारी के साथ करने के लिए। इसके साथ ही डीजी शिपिंग ने एक डीजीएस ऑर्डर 17 ऑफ 22 भी कल इशू किया है। मेरी और डीजी शिपिंग की मुलाकात हुई थी कल और वहीं पे हमने अपना मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी एमओयू एक साइन किया है, जिसके तहत भारतीय नौसेना और shipping ministry but largely the DG shipping will work closely, दोनों एक साथ काम करेंगे। और कई सालों से जो हमारी एक बात अटकी थी वो कल पूरी हो चुकी है, जिससे कि नॉट ओनली अग्निवीर्स बट बाकी नौसेना के अधिकारी और सेलर्स जब वो नौसेना छोड़ेंगे तो वो भी उनकी जो पूरी सी सर्विस है और उनकी जो ट्रेनिंग है वो पूरी काउंट की जाएगी और वो सीधे मर्चेंट नेवी में अपनी नौकरी कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा कल काम हुआ है। कल अच्छा दिन था शायद Monday, and we are very happy that the Ministry of Shipping and the DG Shipping has made this happen.
I, on behalf of Indian Air Force, want to state unequivocally that the combat capabilities and readiness of Indian Air Force is non-negotiable. The Indian Air Force and the Government of India will do everything that is required to keep us combat worthy and combat ready. Long before the Agnipath scheme was rolled out, the Indian Air Force had already initiated several human resource optimization, uh, measures to make sure that the forces, the frontline units and the combat support units are fully manned. This Agnipath scheme is a part of this optimization process.
Agnipath scheme balance करती है तीन चीज़ों को। एक।
यूथफुल प्रोफाइल आर्म्ड फोर्सेस का, दूसरा टेक्निकल सैवी लोग और अडेप्टेबल लोग भारतीय सेना में आएंगे, तीसरा इंडिविजुअल को फ्यूचर रेडी करती है। कोई भी डेमोक्रेसी जहां पे एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेटिव रिफॉर्म आता है, वहां अलग-अलग किस्म के ख्याल आते हैं, उस अलग-अलग किस्म के मुद्दे उठते हैं और उसके ऊपर डिस्कशंस होती हैं। आप सोच रहे होंगे कि संडे को कॉन्फ्रेंस के बाद आज ये मीटिंग क्यों? आप लोगों की वजह से और सिर्फ आपकी वजह से हमने जो ये चल रही थी नेगेटिविज्म, आप एक क्रेडिबल इंफॉर्मेशन और मिस इंफॉर्मेशन को आपने दूर किया है। बहुत बहुत शुक्रिया इसके लिए। Thank you very much for it. इसके ऊपर भी मुद्दा उठ रहा है रिक्रूटमेंट का प्रोसेस एंड रेजिमेंटेशन के ऊपर। मैं आपको आश्वासन देता चाह, देना चाहता हूं कि रिक्रूटमेंट के प्रोसेस में कोई चेंज नहीं है। जो अभी पांच साल पहले रिक्रूटमेंट प्रोसेस था या दो साल पहले था और पांच दिन बाद होगा, प्रोसेस में कोई चेंज नहीं है। तीनों सर्विसेज के जो प्रोसेस थे वो वैसे के ही वैसे रखे गए हैं। ऑल इंडिया ऑल क्लास के ऊपर लोग बोल रहे हैं, कोई फर्क नहीं है। पहले भी हम ऑल इंडिया ऑल क्लास थे, अब भी ऑल इंडिया ऑल क्लास रहेंगे। इसमें कोई किसी को, और ये खासकर इसकी ज़रूरत है हमारे जो वेटरन भाई हैं जिन्होंने हमको ट्रेन करके यहाँ बिठाया है, उनके लिए है। कईयों के दिमाग में आशंका रही है कि इसके ऊपर कुछ हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। जो रेजिमेंटेशन का प्रोसेस है वो बिल्कुल अनचेंज्ड रहेगा। नाउ कमिंग टू प्लेज, आपने देखा कि पिछले कई दिनों में प्रोटेस्ट, आर्सन, वायलेंस, उसके लिए कोई जगह नहीं है। अंडरटेकिंग नॉट प्लेज कि उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं करा, पुलिस वेरिफिकेशन, पुलिस वेरिफिकेशन हमेशा होती थी, सिर्फ बिकॉज तीन चार दिनों में ये आर्सन और वायलेंस देखा गया, इसलिए इसकी प्लेज और अंडरटेकिंग हम लेंगे। जो सर्विसेज ट्रेनिंग कर रहे हैं उसमें कोई बदली नहीं हुई है, इसके बारे में विस्तार से रिस्पेक्टिव सर्विसेज के लोग बताएंगे। आपके सामने दर्शाया गया है, इसमें दो बातें आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। नंबर एक, किसी के पास भारत जैसा डेमोग्राफिक डिविडेंड नहीं है। इसके ऊपर सिर्फ मैं दस सेकंड बताना चाहूंगा। हमारे जो यूथ हैं वो पचास परसेंट पच्चीस साल से नीचे होंगे। ये कोई भी देश कितना भी विकसित हो उसके पास ये डेमोग्राफिक डिविडेंड नहीं है। फौज को चाहिए कि हमारे पास जो हमारे युवक हैं, हमारे सैनिक हैं, वो इस डिविडेंड का फायदा उठाएं। We have to be reflective of this demographic dividend. दूसरा, हम बाहर से कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते। इंडियन प्रॉब्लम्स, इंडियन सॉल्यूशंस, तो इस चीज को ध्यान रखा गया। उसके अलावा हम इसके अंदर जो हमने सेलिएंट फीचर्स देखे हैं, कैसे मिले, हम लोग हर एक साल तकरीबन 80 से 100 एक्सरसाइज करते हैं बायलैटरल तमाम देशों के साथ। उनके साथ हमने देखा उसके, उसकी आयु क्या है, उसकी एंट्री क्या है, तो हमें उनसे बातचीत करने से, एक्सरसाइज करने से, चाहे 10 दिन की हो चाहे एक महीने की हो, ये हमें ज्ञान मिला उनसे कि उनके पास इस टाइप के प्रावधान हैं। एज जैसा कि मैंने आपको बताया, सब कंट्रीज जो आपको दिखाई हैं 26 से 27 साल, इंगेजमेंट पीरियड भिन्न भिन्न प्रकार के हैं, बट जो सबसे ज़्यादा पीरियड फॉलो करा जाता है 2 से 4 साल। जो ट्रेनिंग पीरियड है वो आपके सामने लिखा हुआ है।